हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल commerce school पर। तो देखिए, आज की इस वीडियो में हमारा टॉपिक है ज्वाइंट स्टॉक कंपनी। आप सभी को पता है कि हमने forms of business organisation start कर रखा है, जिसके अंदर मैं आप लोगों को सोल प्रोप्राइटरशिप, उसके बाद पार्टनरशिप, ज्वाइंट हिंदू फैमिली और कोऑपरेटिव सोसाइटी, तो ये चार फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन करा चुकी हूँ और आज रहेगी हमारी ज्वाइंट स्टॉक कंपनी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे meaning of joint stock company, तो या फिर हम यहाँ पे बात करेंगे कंपनी। कंपनी का बेसिकली मीनिंग क्या है, तो कंपनी आपका क्या है, company is an association of the person formed for carrying out the business activities. तो कंपनी हमारा क्या है, एक एसोसिएशन है, किसका, पर्सन का। भाई कुछ भी पर्सन है मिलकर है, वे क्या करते हैं, वे हमने एक जो कंपनी है उसको फॉर्म किया है for carrying out the business activities. कुछ हम बिजनेस एक्टिविटीज करेंगे, ठीक है, and has a legal status, और जो कंपनी है उसका अपना क्या है, एक लीगल स्टेटस है, इंडिपेंडेंट ऑफ इट्स मेंबर, वो अपने मेंबर से अलग है, ठीक है। A company can be described as an artificial person. हम कंपनी को क्या बोल सकते हैं, एक आर्टिफिशियल पर्सन है, having a separate legal entity, उसकी जो अपनी एंटिटी है वो क्या सेपरेट है, लीगल है, अलग है अपने मेंबर से। परपेचुअल सक्सेशन है, ये हमेशा चलती रहेगी, इसके मेंबर आए जाए, ठीक है, किसी मेंबर की डेथ हो तो इस पर इसका कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। एंड अ कॉमन सील, और इसकी अपनी एक कॉमन सील होगी, ठीक है। जैसे एक ह्यूमन बीइंग है वो सिग्नेचर कर सकता है, साइन कर सकता है, तो कंपनी भी साइन कर सकती है। वो किस फॉर्म में साइन करती है कि भाई उसकी कॉमन सील है, मीन्स उसकी मोहर है, जैसे बोलते हैं ना भाई मोहर लगी हुई है इस कंपनी की। तो कंपनी बेसिकली क्या है, एक एसोसिएशन ऑफ पर्सन है जो कि हमारी फॉर्म्ड हुई है, क्यों, basically to carry out the some business activities, और इसका अपना एक लीगल स्टेटस है या फिर इसकी एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, परपेचुअल सक्सेशन है, और ये आपका क्या है, एक आर्टिफिशियल पर्सन है। Company form of organisation is governed by the companies act. तो भी कौन सा एक्ट है जिसके अंडर आपका कंपनी आएगी या कंपनी गवर्न की जाएगी, तो ये आपको याद रखना कंपनीज एक्ट 2013। तो एज पर सेक्शन, ये इंपॉर्टेंट है, as per the section two sub section twenty of the act 2013। तो इस सेक्शन के अकॉर्डिंग कंपनी हम किसको कहेंगे, कंपनी वह कहलाएगी या company means a company incorporated under the under the under this act और any other previous company law. तो कोई भी ऐसी कंपनी उसका भी इनकॉर्पोरेशन होना जरूरी है, या तो इसी एक्ट के अंदर हो 2013 आपका, या फिर इससे पहले कोई भी आपका एक्ट था, तो उसी को हम बेसिकली क्या कहेंगे, कंपनी कहेंगे। तो जो शेयर होल्डर्स होते हैं वे क्या कहलाते हैं, ओनर होते हैं कंपनी के, while the board of the director is the chief managing body elected by the share holders. तो जो मेन ओनर्स है वे कंपनी के कौन है, शेयर होल्डर्स है, और शेयर होल्डर ही बाद में क्या करते हैं, कुछ पर्सन्स होंगे जिनको वे इलेक्ट करेंगे, ठीक है, जिनको कि हम बोलते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है उनका, उनको कौन इलेक्ट करता है, शेयर होल्डर्स ही उनको इलेक्ट करते हैं। तो बेसिकली फिर जो मैनेजमेंट का जो काम रहेगा उसको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करेंगे। तो यहाँ पे हम बात कर सकते हैं, बोल सकते हैं कि जो ओनर है उनका जो कंट्रोल रहेगा बिजनेस के ऊपर वो कैसा रहेगा, इनडायरेक्ट कंट्रोल रहेगा। और जो कैपिटल जो कंपनी की कैपिटल होगी उसको छोटे छोटे पार्ट्स में हम डिवाइड करते हैं, और जो छोटे छोटे पार्ट्स में हमने कैपिटल को डिवाइड किया है तो वो क्या कहलाता है, शेयर। तो देखिए the capital of the company is divided into the small parts called the share which can be transferred freely from the one. तो जो शेयर्स है उनको एक शेयर होल्डर से दूसरे शेयर होल्डर के पास ईजिली हम ट्रांसफर कर सकते हैं, लेकिन ये आप जो ट्रांसफ़र हम कर सकते हैं शेयर्स को वो पब्लिक कंपनी के केस में ही हम शेयर्स है उनको ट्रांसफ़र कर सकते हैं, प्राइवेट कंपनी के केस में शेयर्स को ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। तो ये था कंपनी, कंपनी का मीनिंग। तो फीचर्स की अगर बात करेंगे तो मीनिंग में से ही आपका फीचर्स निकलेगा। तो देखिए फीचर्स में क्या आएगा, जैसे मैंने स्टार्टिंग में मीनिंग में आया था कंपनी हमारे क्या है, एक आर्टिफिशियल पर्सन है। तो company is a creation of the law and exist independent of its member. तो जो कंपनी है वो कैसे क्रिएट हुई है, ठीक है, वो लॉ ने उसको क्रिएट किया है। लेकिन जैसे हमारे नेचुरल पर्सन है तो नेचुरल पर्सन की तरह जो बस कंपनी क्या नहीं कर सकती, चल फिर चल फिर नहीं सकती, सांस नहीं ले सकती, तो इसलिए उसको क्या बोला गया है कि भी वो आर्टिफिशियल पर्सन है। लेकिन और सारे के सारे काम वो नेचुरल पर्सन की तरह करेगी। कैसे, a company can own property ले सकती है, ठीक है, incur the debt, money borrow कर सकती है, किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर सकती है कंपनी, कंपनी शू भी कर सकती है और कंपनी को भी हम शू कर सकते हैं। तो ये बेसिकली सारे के सारे एक नेचुरल पर्सन की तरह काम करेगी कंपनी। सिर्फ क्या नहीं कर सकती, मैंने आपको बताया, it can not breathe, eat, run, talk. तो एक ह्यूमन बीइंग की तरह चल फिर नहीं सकती, और इसलिए इसको क्या बोला गया कि भाई ये एक ऐसा पर्सन है, आर्टिफिशियल पर्सन है, जिसको क्रिएशन किसने किया, लॉ ने इसको क्रिएट किया है। सेपरेट लीगल एंटिटी, तो कंपनी आपकी क्या है, from the day of its incorporation, जैसे ही आपने कंपनी को इनकॉर्पोरेट करा लिया तो उसी दिन से इसकी अपनी एक अलग से आइडेंटिटी क्रिएट हो जाएगी। जो उसकी आइडेंटिटी है वो अपने मेंबर से क्या रहेगी, अलग रहेगी। Its asset and liabilities are separate, separate from those of its owners. तो उसके जो ओनर्स है उनसे इसकी जो एसेट्स लाइबिलिटी है वो क्या रहेगी, सेपरेट रहेगी, ठीक है। और उसके बाद the law does not recognise the business and the owners to be one of the same. तो यहाँ पे इसने क्या बोला, जो सेपरेट the law, तो यहाँ पे भी जो लॉ की नज़रों में क्या है, जो मेंबर है और जो कंपनी है वो आपका बेसिकली क्या है, अलग है। तो अगर किसी को हमने, जैसे कंपनी है, कंपनी के अगेंस्ट कोर्ट केस करना है तो हम वहाँ पे किसी मेंबर के अगेंस्ट नहीं करेंगे क्योंकि उसकी अपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी है। तो कंपनी के अगेंस्ट ही आपका क्या होगा, जो कोर्ट केस वगैरह होगा, ठीक है। तो देखिए इसी के साथ नेक्स्ट आपका फॉर्मेशन। अगर हम फॉर्मेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे जो फॉर्मेशन है वो क्या है, थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है, आपकी टाइम कंज्यूमिंग है। तो फॉर्मेशन है कंपनी की वो क्या है, टाइम कंज्यूमिंग है, एक्सपेंसिव है, कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, क्योंकि काफ़ी सारे लीगल जो फॉर्मेलिटीज़ है, ठीक है, या डॉक्यूमेंट आपके रिक्वायर्ड रहेंगे, तो इस वजह से इसके जो बेसिकली जो फॉर्मेशन है वो क्या है, थोड़ी सी आपकी कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। तो और जो इनकॉर्पोरेशन है कंपनी का वो कंपलसरी है कि भाई जब आपका कंपनीज एक्ट 2013 या फिर कोई भी प्रीवियस कंपनी लॉ है, कोई भी अदर आपका एक्ट है या कोई भी स्टेट एक्ट है, ठीक है, जो भी एक्ट है, तो उसके अंडर एक जो कंपनी है उसका इनकॉर्पोरेशन कंपलसरी है, और जब तक उसका उसके अंदर इनकॉर्पोरेशन नहीं रहेगा, उसको इनकॉर्पोरेट नहीं कराया जाएगा, तब तक हम उसको क्या नहीं बोल सकते, वो कंपनी की लिस्ट में नहीं आएगी, उसको कंपनी नहीं कहलाएगी, ठीक है। नेक्स्ट आपका परपेचुअल सक्सेशन। तो company being a creation of the law, तो कंपनी का क्रिएशन कैसे हुआ है, लॉ ने उसको क्रिएट किया है, can be brought to an end only by the law, तो उसका जो एंड होगा ना वो भी उसको लॉ ही उसका एंड करेगा, ठीक है। तो इसलिए it will only cease to exist when a specific procedure for its closure called the winding up is completed. तो ये इस पे बेसिकली यही बोला गया है कि भाई अगर हम किसी कंपनी है उसको बंद करना चाहते हैं तो उसके लिए आपका एक स्पेसिफिक एक प्रोसीजर होगा, एक प्रोसेस रहेगी उसके क्लोजर की, वो आपको फॉलो करनी पड़ेगी। अगर हम किसी भी कंपनी को वाइंडिंग अप करना चाहते हैं तो परपेचुअल सक्सेशन इसको बेसिकली क्यों बोला गया है, क्योंकि जो मेंबर है, मेंबर इसके अंदर आते रहेंगे जाते रहेंगे, ठीक है। तो लेकिन जो हमारी कंपनी है वो कंटिन्यू हमारी चलती रहेगी, उसका एंड तो सिर्फ कौन कर सकता है, लॉ ही उसको क्या कर सकता है, लॉ ने उसको क्रिएट किया है तो लॉ ही उसका क्या करेगा, उसको वाइंड अप करेगा या फिर उसका एंड करेगा। तो इसलिए हम बोलते हैं परपेचुअल सक्सेशन की भी कंपनी आपकी चलती रहेगी। कंट्रोल की अगर बात करते हैं तो जो मैनेजमेंट है and the control of the affairs of the company is undertaken by the board of director, ठीक है। तो मेन जो कंट्रोल रहेगा वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के हाथों में रहेगा, which appoints the top management official for running the business. तो जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है वही आपका आगे डिसाइड करते हैं अभी टॉप मैनेजमेंट है कौन कौन से आएंगे। तो बेसिकली जो directors hold a position of the immense significance as they are directly accountable to the share holders. तो कहीं ना कहीं जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है उनको किस तरह से इलेक्ट किया गया, तो जो शेयर होल्डर्स है, शेयर होल्डर्स ने उनको इलेक्ट किया है। तो फाइनली जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है वे किसके लिए अकाउंटेबल रहेंगे, किसको जवाबदेही रहेंगे, किसको जवाब देना होगा, शेयर होल्डर्स को। तो इसलिए जो शेयर होल्डर्स है, ठीक है, वे डे टू डे जो रनिंग रहेगी बिजनेस की, डे टू डे जो एक्टिविटीज है उसमें वे पार्टिसिपेट एक तरह से नहीं करते, कौन, शेयर होल्डर्स। तो यहाँ पे कंट्रोल बेसिकली किसका रहेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का। नेक्स्ट आपका फीचर है लाइबिलिटी। तो जो लाइबिलिटी है वो जो कंपनी के मेंबर्स है, ठीक है, या जो शेयर होल्डर्स है, जो भी मेंबर्स है, the liability of a member is limited to the extent of the capital contributed by them in a company. एक कंपनी के अंदर जिस भी मेंबर ने जितनी कैपिटल कंट्रीब्यूट की है वहीं तक उसकी लाइबिलिटी रहेगी। The creditors can use only the assets of the company to settle their claim since it is the company and not the member. तो यहाँ पे बेसिकली यही बोला गया है कि भी जो क्रेडिटर है, इनकेस अगर क्रेडिटर है उनको अपना जो, जो भी उन्होंने पैसा दिया था, अगर वे अपना पैसा वसूलना चाहते हैं तो वे जो कंपनी की एसेट्स है, ठीक है, उसी पर वे केस कर सकते हैं।
उसी के थ्रू वे क्या कर सकते हैं, अपना जो क्लेम है उसको सेटल कर सकते हैं। एक तरह से जो शेयर होल्डर्स है, जो मेंबर्स है, उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी पर वे नहीं जा सकते। The members can be asked to contribute to the loss only to the extent of the unpaid amount. Member से तो हम सिर्फ कितना पैसा मंगा सकते हैं जितना उन्होंने पे नहीं किया है, जितनी कैपिटल उनसे मांगी गई थी अगर उन्होंने उतनी कैपिटल की पेमेंट नहीं किया है तो वहीं तक ही वे लाइबल रहेंगे मेंबर, उससे ज़्यादा नहीं। यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया, उससे आपको ज़्यादा समझ में आएगा। फॉर एग्जाम्पल अक्षय हमारा एक शेयर होल्डर से एक कंपनी के अंदर, जिसके पास टोटल कितने 2000 शेयर है और जो शेयर है उसकी वैल्यू कितनी है 10,000। तो यहाँ पे जो अक्षय है तो अक्षय की लाइबिलिटी बनती है कि भाई वो 20,000 रुपये देगा। लेकिन देखिए आगे 10,000 का शेयर है which he has already paid rupees seven per share, तो 7 रुपये के अकॉर्डिंग उसने पेमेंट कर दी है। तो 2000 शेयर पर उसको टोटल कितनी पेमेंट करनी थी 20,000, लेकिन 14,000 वो कर चुका है। तो इन केस अगर, अगर हम अब अक्षय से पैसे मांगेंगे तो सिर्फ 6,000 और बचेंगे, सिर्फ हम 6,000 ही उससे मांगेंगे, इससे ज़्यादा हम नहीं मांग सकते। तो जो उसकी लाइबिलिटी है अक्षय की वो लिमिटेड है, उसकी अब जो लाइबिलिटी है वो 6,000 तक ही लिमिटेड है क्योंकि 14,000 वह दे चुका है। तो इसलिए यहाँ पे बोला गया है कि जो लाइबिलिटी रहेगी मेंबर्स की वो क्या रहेगी, लिमिटेड रहेगी। नेक्स्ट फीचर है आपका कॉमन सील। तो देखिए the company being an artificial person है can not sign its name by itself. जैसे हम है, ह्यूमन बीइंग है, नेचुरल पर्सन है, वो क्या कर सकता है, वो साइन कर सकता है अपने आप से, अपने आप से, लेकिन जो कंपनी है वो एक आर्टिफिशियल पर्सन है तो वो अपने आप से साइन तो नहीं कर सकती। तो इसलिए every company is required to have its own seal. तो इसलिए हर एक कंपनी की अपनी एक सील रहेगी which act as a official signature, जो कि किसका काम करती है, एक कंपनी के ऑफिशियल सिग्नेचर की, सिग्नेचर का काम करेगी। कैसे, any document which does not carry the common seal of the company is not binding on the company. अगर किसी डॉक्यूमेंट पर कंपनी की सील नहीं है तो फिर भाई हम उसको उस कंपनी को बाइंड नहीं कर सकते कि भाई दबाव नहीं डाल सकते कि ये डॉक्यूमेंट इसी कंपनी का है या ये कंपनी क्या है इसके लिए अकाउंटेबल है। तो इसलिए जरूरी है कि भाई कोई भी डॉक्यूमेंट है उस पर उस कंपनी की कॉमन सील होना जरूरी है। इसी के साथ नेक्स्ट आपका रिस्क बियरिंग। तो देखिए the risk of the losses in a company is borne by all the share holder. तो सारे के सारे शेयर होल्डर जो भी रिस्क रहेगा, जो भी लॉस होगा उसको क्या करेंगे, शेयर करेंगे। This is unlike in the case of the sole proprietorship और the partnership where one or few person respectively bear the losses. क्योंकि सोल प्रोप्राइटरशिप में आपका क्या सिर्फ सिंगल एक ही पर्सन है, पार्टनरशिप में आपके कितने हैं अभी 3 4 5 6 इतने पर्सन मिल जाएंगे, तो वहाँ पे जो लॉस है ठीक है उन सभी को बियर करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे जो रिस्क रहेगा वो काफ़ी सारे पर्सन्स हैं उन सब में एक तरह से बट जाएगा। तो यहाँ पे ज़्यादा हमारे जो रिस्क की अगर बात करते हैं तो रिस्क की जो क्वांटिटी है ना वो पर्सन में कम आएगी। एक तो देखिए पचास हज़ार का अगर लॉस हुआ है, अगर सोल प्रोप्राइटरशिप के अंदर उस अकेले को बियर करना पड़ेगा। पार्टनरशिप में अगर मैं बोलती हूँ दो पर्सन है, ठीक है, दो पार्टनर है, तो यहाँ पे भी आपका जो रिस्क है, जो लॉस है वो शेयर हो गया पच्चीस पच्चीस हज़ार, ठीक है, इक्वल लेके चलते हैं। लेकिन अगर मैं बात करती हूँ कंपनी के केस में, तो अगर मैं बोलती हूँ कंपनी में आपके पाँच हज़ार शेयर होल्डर है, तो यहाँ पे देखिए आपका रिस्क एक शेयर होल्डर के पास कितना आया, सिर्फ दस रुपये आया। तो इस तरह से यहाँ पे जो risk of losses companies borne by all the share holders उसको बियर करेंगे। और जिस तरह से सोल प्रोप्राइटरशिप है या फिर पार्टनरशिप के अंदर जहाँ पे सिर्फ एक या दो पर्सन आपके लॉस बियर करते हैं, यहाँ पे ज़्यादा शेयर होल्डर्स रहेंगे जो कि लॉस को बियर करेंगे, ठीक है। In the face of the fine, अगर डिफिकल्टी, अगर आपकी फाइनेंशियल डिफिकल्टीज आ भी गई तो all share holders in a company have to contribute to the debt to the extent of their shares in the company's capital. The risk of loss thus gets spread over a large number. तो कहने का मतलब ये है कि जो रिस्क है वो लार्ज ऑफ नंबर जो शेयर होल्डर्स है उनमें बट जाएगा, ठीक है। तो ये एक बेनिफिट हो जाएगा या फीचर्स है उसका। मेरिट्स से तो जो आपने फीचर्स किए ना, यहीं से आप मेरिट निकाल सकते हो। तो मुझे नहीं लगता मेरिट से ज़्यादा डिटेल में बताने की जरूरत है। फर्स्ट मेरिट तो आपका यही हो गया लिमिटेड लाइबिलिटी, जो मैं आपको बता चुकी हूँ, तो ये मेरिट अभी आपका। ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट का इसमें क्या बोला गया कि जो ओनरशिप है या जो शेयर्स है, ठीक है, हम उसको इजीली क्या कर सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं एक शेयर होल्डर से दूसरे शेयर होल्डर के पास। लेकिन ये आपको याद रखना है, ये सिर्फ जो आपकी पब्लिक लिमिटेड कंपनी रहेगी, सिर्फ पब्लिक लिमिटेड कंपनी के शेयर्स को क्या किया जा सकता है, ट्रांसफर किया जा सकता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये जो प्राइवेट कंपनी है उसके शेयर्स को हम ट्रांसफर नहीं कर सकते। इसके बाद नेक्स्ट आपका ये मैंने आपको बता दिया, तो देखिए एक बार यहाँ पे मेरिट्स की हमने बात की थी, तो फर्स्ट और ये हमारा सेकंड मेरिट्स है, और उसके बाद थर्ड मेरिट्स है इसका परपेचुअल एग्जिस्टेंस। ये मैंने आपको बता दिया कि भाई जो कंपनी है, जो मेंबर्स है, ठीक है, तो उसकी उनका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, चाहे किसी की डेथ हो रही है, रिटायरमेंट किसी ने लिया, रेजिग्नेशन किसी ने दिया, किसी की इंसॉल्वेंसी हुई है, जो एग्जिस्टेंस है वो कंपनी का is not affected by all these reasons, ठीक है। जो भी फैक्टर इनसे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो कंपनी है उसकी अपनी एक सेपरेट एंटिटी है अपने मेंबर से, तो कंपनी आपकी चलती रहेगी, continue to exist even if all members die, चाहे सारे के सारे मेंबर ही क्यों ना डाई हो जाए तब भी आपकी कंपनी चलती रहेगी। इसको हम सिर्फ और सिर्फ कैसे लिक्विडेट कर सकते हैं, जो भी आपके कंपनीज एक्ट के अंदर जो भी प्रोविजन है, या फिर जैसे मैंने आपको क्या बताया था, लॉ क्या है, लॉ ने क्रिएट किया है कंपनी को, तो फिर बाद में लॉ ही क्या करेगा, कंपनी को वाइंडिंग अप करेगा, लिक्विडेट करेगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका scope for the expansion, as the as compare to अगर हम बात करते हैं सोल प्रोप्राइटरशिप की, पार्टनरशिप की बात करते हैं, तो उसके कंपेयर में company has a large financial resources, company के पास क्या है, ज़्यादा रिसोर्सेज है, सेकंड हम फर्दर हम क्या बोल सकते हैं, capital can be attracted from the public as well as through the loans from the banks and the financial. तो हम एक बड़ी संख्या में पब्लिक से भी जो कैपिटल है उसको रेज करते हैं, ठीक है, लोन भी हम ले सकते हैं, कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है वहाँ से भी लोन ले सकते हैं। Thus there is a greater scope for the expansion. तो अगर हम कंपनी की बात करेंगे वहाँ पे जो आपका, अ, स्कोप रहेगा एक्सपेंशन का वो ज़्यादा रहेगा इन कंपेयर टू आपका जो सोल प्रोप्राइटरशिप है या फिर पार्टनरशिप है। नेक्स्ट आपका professional management. A company can afford to pay the higher salary to the specialist and the professional. देखिए हमने बात की थी सोल प्रोप्राइटरशिप की या फिर हमने पार्टनरशिप की, कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात की थी, तो वहाँ हमने बात की थी कि भाई हम वहाँ पे क्या करते हैं, जो हाई सैलरी है वो पे नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पे लिमिटेड रिसोर्सेज है, ठीक है, लिमिटेड कैपिटल है, और खुद जो पर्सनस है जैसे पार्टनर्स है वे खुद अपने आप से मैनेजरियल वर्क करेंगे या जो सोल प्रोप्राइटर्स रहेगा वो खुद से करेगा। तो इस तरह से वहाँ पे जो प्रोफेशनल मैनेजमेंट है, ठीक है, या वहाँ पे जो एक्सपर्टाइजेशन है वो हमें नहीं मिल पाता। लेकिन अगर हम कंपनी की बात करते हैं तो यहाँ पे हमने क्या किया, हमने यहाँ पे एम्प्लॉय किया पीपल हु आर द जो एक्सपर्ट है in their, in, in their area of the specialization. The scale of the operation in a company leads to division of the work. Each department deals with a particular activity and is headed by an expert. This leads to the balanced decision making as well as greater efficiency in the company operation. तो यहाँ पे आपको प्रोफेशनल एक्सपर्टाइजेशन मिलेगा और जिस वजह से जो कंपनी के ऑपरेशन है वहाँ पे आपको एफिशिएंसी देखने को मिलेगी, ठीक है, और ये यहाँ पे होगा आपका कंपनी के अंदर। अब हम बात करेंगे लिमिटेशन की। तो देखिए बार बार बोलती हूँ भाई मेरिट्स है तो डिमेरिट्स भी रहेंगे, लिमिटेशन भी रहेंगे। तो फर्स्ट लिमिटेशन आपका क्या है, कॉम्प्लेक्सिटी इन द फॉर्मेशन। तो ये आपकी क्या है, कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, जो जैसे कि मैंने आपको फीचर्स के अंदर बताया था, काफ़ी सारी लीगल फॉर्मेलिटीज है, फॉर्मेलिटीज है जो कि आप लोगों को करनी पड़ेगी। जब भी एक कंपनी है उसको कंपनी एक्ट के अंदर इनकॉर्पोरेशन होना जरूरी है, तो इस वजह से ये इसका एक लिमिटेशन बन जाएगा। लैक ऑफ सीक्रेसी, सीक्रेसी की आपकी जो सीक्रेट है वो आप नहीं रख सकते। क्यों? कंपनी एक्ट के अंदर रिक्वायर्ड है कि भी हर एक public company to provide from time to time a lot of information to the office of the registrar of the company. तो जो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज है वहाँ ऑफिस में जाकर जो पब्लिक कंपनी है उसको अपनी टाइम टू टाइम सारी की सारी इन्फॉर्मेशन है वो बतानी पड़ती है, और ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन अगर रजिस्ट्रार ऑफिस के अंदर बताई गई तो कहीं ना कहीं फिर जनरल पब्लिक को भी इन इन्फॉर्मेशन का पता चलता है, तो इसलिए यहाँ पे कंप्लीट सीक्रेसी को मेंटेन करना डिफिकल्ट हो जाएगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पे बोलते हैं ये एक सेकेंड लिमिटेशन हो जाएगी, लैक ऑफ सीक्रेसी। नेक्स्ट है इम्पर्सनल वर्क इन्वायरमेंट। तो देखिए यहाँ पे इम्पर्सनल वर्क इन्वायरमेंट कैसे क्रिएट होगा, हमने देखा कि भाई जो ओनरशिप है और जो मैनेजमेंट है उसमें क्या सेपरेशन है, ठीक है। तो जो सेपरेशन है, separation of the ownership and the management leads to the situation in which there is a lack of efforts as well as the personal involvement on the part of the officers of the company. The large size of the company further makes it difficult for the owners and the top management to maintain the personal contact with the employees, customer and the creditor. Company की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे कंपनी में तो देखिए जो ओनर्स है, हम क्या बोलते हैं कि भी जो शेयर होल्डर्स है वही ओनर्स है, लेकिन जो शेयर होल्डर्स है उनकी जो संख्या है एक लार्ज संख्या आपकी रहती है, तो उनका खुद भी वे जो शेयर होल्डर्स है वे खुद भी एक दूसरे से उनका कांटेक्ट नहीं हो पाता। और कंपनी इतनी बड़ी है कि वहाँ पे जो टॉप मैनेजमेंट है, जो ओनर्स है, है जो, ठीक है, तो उन जो ओनर्स है और जो टॉप मैनेजमेंट है वे भी खुद आपस में पर्सनल कॉन्टैक्ट वे नहीं रख पाते। इसी के साथ ही जो एम्प्लॉय है उनके साथ भी पर्सनल कॉन्टैक्ट आपका नहीं रह पाता, या फिर क्रिएटर है या फिर क्रिएटर्स है या फिर कस्टमर्स है, तो इसलिए यहाँ पे एक आपका इम्पर्सनल वर्क इन्वायरमेंट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद है न्यूमरस रेगुलेशन, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो फंक्शनिंग है कंपनी की is a subject to many legal provisions and the compulsion. A company is burden with the numerous restriction. एक कंपनी के ऊपर काफ़ी सारे रिस्ट्रिक्शन है, कंपनी के को बहुत सारे रूल्स रेगुलेशन है जो फॉलो करने पड़ते हैं कि भी जैसे उनको ऑडिट कराना है, वोटिंग कैसे रहेगी, किस तरह से रिपोर्ट्स को फाइल करना पड़ेगा, किस तरह से डॉक्यूमेंट है उनको प्रिपेयर करना है, तो ये सारे के सारे तो काफ़ी सारी फॉर्मेलिटीज़ यहाँ पे हम बोल सकते हैं। काफ़ी आपके देखिए यहाँ पे various certificate from the different agency से, जैसे भी सेबी के गाइडलाइंस उनको फॉलो करनी पड़ेगी, ठीक है, जो भी आपका रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी रहेगा वहाँ पे की क्या गाइडलाइंस है, क्या कंपनीज एक्ट के गाइडलाइंस है, तो ये सब की सब एक तरह से हम इन सबको क्या बोल सकते हैं कि भी आपका काफ़ी सारी जो रेगुलेशन है एक कंपनी के अंदर फॉलो करनी पड़ती है, तो इस वजह से ये भी आपका एक लिमिटेशन हो जाएगी। Delay in the decision making, companies are democratically democratically managed through the board of the direct director. देखिए जो जो शेयर होल्डर्स है, शेयर होल्डर्स ने क्या किया, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, ठीक है, उनको क्या किया, उनको इलेक्ट किया है, लेकिन उसके बाद भी उसके बाद भी क्या है, through the board of director which is followed by the top management, middle management and the lower level management. Communication as well as the approval of the various proposal may cause delay in note. तो ये नहीं है कि भाई शेयर होल्डर्स है, शेयर होल्डर से बोर्ड ऑफ डायरेक्टर उन, उनको इलेक्ट किया गया, फिर वहाँ से जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है वे क्या करेंगे, फिर जो टॉप मैनेजमेंट है, ठीक है, वहाँ पे जो भी कोई भी डिसीजन लेना है तो उनसे बातचीत करेंगे, फिर जो मिडिल मैनेजमेंट है, फिर लोअर मैनेजमेंट है, तो इस तरह से आपका यहाँ पे जो डिसीजन मेकिंग है कहीं ना कहीं उसमें क्या क्रिएट हो जाती है, डिले आपका यहाँ पे हो जाता है, कोई भी जब भी कोई डिसीजन लिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट लिमिटेशन है ओलिगार्किक मैनेजमेंट। तो oligarchic management means in a theory a company is democratic institution wherein the board of directors are representative of the shareholders who are the owners. तो हमने देखा कि भी वैसे तो जो एक डेमोक्रेसी यहाँ पे हुई है हमारी कंपनी के अंदर, कैसे कि जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है वे रिप्रेजेंटेटिव है किसके, शेयर होल्डर्स के। शेयर होल्डर्स हमारे क्या ओनर्स है, और कहीं ना कहीं जो ओनर्स है उन्होंने मीटिंग वगैरह करके और इलेक्शन वगैरह करा के डेमोक्रेटिक वे में जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है उनको इलेक्ट किया है। तो यहाँ पे देखिए इसके बाद इन प्रैक्टिस, लेकिन अगर हम बात करते हैं प्रैक्टिस में भाई, अगर हम बात करेंगे however in most large size organisation having a multitude of share holders, तो जितनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होगी वहीं पे उतने ज़्यादा आपके क्या मिलेंगे, share holders. The owners have minimal influence in the terms of the controlling. और वैसे देखा जाए तो जो ओनर्स है उनका जो कंट्रोल, ओनर्स कौन है, शेयर होल्डर्स है, शेयर होल्डर्स है, लेकिन जो उनका कंट्रोल क्या, वो बिल्कुल कम कंट्रोल है ऑन द रनिंग, या फिर बिजनेस को जो रन करते हैं, तो रन तो हमारे बेसिकली कौन करते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर वही रन करेंगे। It is so because the share holders are the spread all over the, ऐसा क्यों है, क्यों जो शेयर होल्डर्स है वे डे टू डे जो रनिंग है उसमें पार्टिसिपेट क्यों नहीं करते, उनका कंट्रोल क्यों नहीं है, क्योंकि जो शेयर होल्डर्स है वे आपके ऑल ओवर द कंट्री से है, ठीक है, तो पूरी कंट्री में से भी कोई भी किसी भी कंपनी के शेयर खरीद सकता है। And a very small percentage attend the general meeting, और जब जनरल मीटिंग होती है ना, तो अगर आपके पाँच लाख शेयर होल्डर्स है ना, तो पाँच लाख में से ना आपके पचास हजार शेयर होल्डर भी मुश्किल से, ठीक है, बहुत कम संख्या में जो शेयर होल्डर्स है वो क्या करते हैं, जनरल मीटिंग है उसको अटेंड करते हैं। The board of director as such enjoy the considerable freedom in exercising their power which they sometimes use even the contrary. तो अब भाई जो भी डिसीजन लेना है तो डिसीजन कौन लेंगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ये डिसीजन लेंगे। तो कहीं ना कहीं जो शेयर होल्डर्स है उनका कंट्रोल कम है, वे जो डिसीजन है वे नहीं लेंगे, जो डिसीजन लेने की जो पावर है जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है वे इंजॉय करेंगे, उनको पूरी फ्रीडम रहेगी, चाहे बेशक से भी जो शेयर होल्डर्स है वे उसकी सहमति भी ना हो, उनके इंटरेस्ट में भी कोई डिसीजन ना लिया जाए, लेकिन डिसीजन आपका बेसिकली कौन ले लेंगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो डिसीजन है वह लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यही इन्होंने बोला है, the board of director as such enjoy the considerable freedom in exercising their power which they sometimes use even contrary to the interest of the share holders. Dissatisfied share holders in such a situation have no option but to sell their shares and exit the company. फिर इस केस में अगर जो शेयर होल्डर्स है वे खुश नहीं है उस डिसीजन से, तो उनके पास कोई भी ऑप्शन नहीं रहेगा, उनको क्या करना पड़ेगा, अपने जो शेयर्स है वही बेचकर वे उस कंपनी से अपना पीछा छुड़ा सकते हैं, ठीक है, एग्जिट कर सकते हैं उस कंपनी से एज द डायरेक्टर विचुअली जो है। तो कहीं ना कहीं बेसिकली जो भी मेजर डिसीजन लिए है तो वे डिसीजन किसने लिए है, डायरेक्टर्स ने लिए है, और it leads to rule by a few. तो यहाँ पे बेसिकली आपकी कौन सी मैनेजमेंट क्रिएट होगी, ओलिगार्की। कहने को आपका क्या है, डेमोक्रेटिक है, लेकिन डेमोक्रेटिक बोलने को है कि भी इलेक्शन किया, लेकिन जो शेयर होल्डर्स है तो कहीं ना कहीं आपके कुछ फ्यू पर्सन है उन्हीं के हाथों में क्या पावर रहेगी, ठीक है। फ्यू पर्सन हमारे कौन हुए, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, वे हमारे क्या फ्यू पर्सन है, तो इसलिए ये आपकी एक लिमिटेशन हो जाएगी ओलिगार्किक मैनेजमेंट। तो ये था आज की वीडियो में जो आपकी ज्वाइंट स्टॉक कंपनी है उसके बारे में हमने थोड़ी सी चर्चा की भी क्या मीनिंग है, क्या यहाँ पे आपका उसका फीचर्स है, और इसी के साथ ही आपका एक और यहाँ पे लिमिटेशन है ये भी हम देख लेते हैं, conflict in the interest. There may be conflict in the interest among the various Stakeholders of a company, the employees for example may be interested in the, तो कई बार भी जो इंटरेस्ट को लेकर भी कॉन्फ्लिक्ट राइज होगा। कैसे, जो आपके एम्प्लॉयज होंगे वे बोलेंगे कि भाई हमें हाई सैलरी दीजिए, कंज्यूमर कहेंगे कि भाई हमें हाई क्वालिटी प्रोडक्ट एक रीजनेबल प्राइस पर, लोअर प्राइस पर प्रोवाइड कराई कराइए, शेयर होल्डर्स चाहेंगे कि भाई उनको ज़्यादा डिविडेंड मिले, ठीक है। इस तरह से आपका बेसिकली जो डिफरेंट डिफरेंट आपके स्टेक होल्डर्स है उनका जो इंटरेस्ट है उसमें क्या होगा, आपका कॉन्फ्लिक्ट राइज होगा। क्यों? क्योंकि सभी की डिमांड्स को एक साथ पूरा करना, सेटिस्फाई करना ये डिफ़िकल्ट हो सकता है। तो ये थी आपकी लिमिटेशन। और अब आपका जो इसके अंदर टॉपिक अभी भी जॉइंट स्टॉक कंपनी बचा हुआ है, जिसके अंदर हम टाइप्स ऑफ कंपनीज की बात करेंगे, ठीक है। ये हमारा इंपॉर्टेंट है टाइप्स ऑफ कंपनी। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को कराऊंगी टाइप्स ऑफ कंपनी। तो आज की वीडियो में मीनिंग क्या क्या उसके मेरिट्स है कंपनी के, उसके फीचर्स है और उसकी लिमिटेशन है, ये हमने किया। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो और कोई भी आप लोगों का सजेशन है वह भी आप दे सकते हो। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तो इसी तरह चैनल के साथ बने रहना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। All the best, thank you.